तत्त्वं नरेन्द्र जगतामथ तस्थुषां च। देहेन्द्रियासुधिष्णात्मभिरावृतानां यक्षेत्रवित्तपतया हृदि विश्वगाभिः। प्रत्यक्चकास्ति भगवांस्तमवेहि सोऽस्मि। शब्दार्थ तत् अतः त्वं तुम नर इंद्र हे श्रेष्ठ राजन जगताम चरों का अथ इसलिए तस्थुषाम अचर च भी देह शरीर इंद्रिय इंद्रियां असु प्राण धिष्णा विचार से आत्मभिः आत्म साक्षात्कार से आवृतानाम इस प्रकार से आच्छादित लोगों का यह जो क्षेत्रविद क्षेत्र का ज्ञाता तपतया बस में करके हृदय हृदय में विश्वक हर जगह आविहि अभिव्यक्त प्रत्यक प्रत्येक रोमकूप में चकास्ति चमकता हुआ भगवान श्री भगवान तम उसको अवेहि जानने का प्रयास करो। स अस्मि मैं वह हूँ। अनुवाद तथा तात्पर्य श्री श्रीमद् अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी श्री prabhupada के द्वारा अनुवाद। सनत कुमार ने राजा को उपदेश दिया, अतः हे राजा पृथु, उन भगवान को समझने का प्रयास करो जो प्रत्येक हृदय में प्रत्येक जीव के साथ निवास कर रहे हैं, चाहे वह चर हो या अचर। प्रत्येक जीव स्थूल भौतिक शरीर से तथा प्राण एवं बुद्धि से निर्मित सूक्ष्म शरीर से पूर्णतया आवृत है। तात्पर्य, इस श्लोक में विशेष रूप से यह उपदेश दिया गया है, मनुष्य जीवन में आर्थिक विकास के लिए प्रयत्न करने तथा इंद्रिय तृप्ति में समय गंवाने की अपेक्षा मनुष्य को चाहिए कि वह उन भगवान को समझते हुए आध्यात्मिक गुणों के अनुशीलन का प्रयत्न करे जो प्रत्येक जीव के हृदय में विराजमान है। आत्मा तथा परमात्मा दोनों ही रूपों में एक साथ भगवान इस शरीर में आसीन है, जो स्थूल तथा सूक्ष्म तत्वों से ढका रहता है। इसे समझ लेना ही वास्तविक आध्यात्मिक संस्कृति पाना है। आध्यात्मिक संस्कृति में प्रगति करने की दो विधियां हैं, एक तो निर्विशेषवादियों की विधि तथा दूसरी भक्ति। निर्विशेषवादी इस निष्कर्ष पर पहुंचता है कि वह तथा परमात्मा एक है, किंतु भक्त अथवा सगुणवादी परम सत्य का साक्षात्कार यह समझकर कर सकता है कि प्रभु परम नियंता हैं, हम जीवात्माएं उसी के अधीन हैं और हमारा धर्म है कि हम उनकी सेवा करें। वैदिक आदेश है तत्वमसि, तुम वही हो, तथा सो अहम, मैं वही हूँ। इन मंत्रों की निर्विशेषवादी व्याख्या है कि परमेश्वर या परम सत्य तथा जीवात्मा एक है, किंतु भक्तों के मत से ये मंत्र इस पर बल देते हैं कि परमेश्वर तथा हम सभी समान गुण वाले हैं। तत्वमसि अयम आत्मा ब्रह्म, परमेश्वर तथा जीवात्मा दोनों ही आत्मा है, इसको समझना ही आत्म साक्षात्कार है। यह मनुष्य जीवन आध्यात्मिक ज्ञान के अनुशीलन द्वारा परमेश्वर तथा अपने आप को जानने के लिए है। मनुष्य को चाहिए कि केवल आर्थिक उन्नति तथा इंद्रिय तृप्ति में ही अमूल्य जीवन को विनष्ट ना करे। इस श्लोक में क्षेत्रविद शब्द भी महत्वपूर्ण है। भगवद गीता तेरह दो में इस शब्द की व्याख्या की गई है। इदम शरीरम कौन्तेय क्षेत्रमित्या विधीयते। यह शरीर क्षेत्र कर्म क्षेत्र कहलाता है और शरीर के स्वामी आत्मा तथा शरीर स्थित परमात्मा क्षेत्रविद कहलाते हैं। किंतु उन दोनों क्षेत्रविदों में अंतर है। एक क्षेत्रविद अर्थात शरीर का ज्ञाता परमात्मा है जो प्रत्येक आत्मा को निर्देशित करता रहता है। परमात्मा से सही निर्देश प्राप्त करने पर सफलता प्राप्त होती है। वे भीतर तथा बाहर दोनों ओर से निर्देश देने वाले हैं। भीतर से वे चैत्य गुरु अर्थात हृदय में स्थित गुरु के रूप में निर्देश देते हैं। अप्रत्यक्ष रूप में वे बाहर से गुरु के रूप में प्रकट होकर जीवात्मा की सहायता करते रहते हैं। दोनों ही तरह से भगवान जीवात्मा को निर्देश देते रहते हैं, जिससे वह भौतिक कार्यकलाप पूरा करके भगवान के धाम वापस जा सके।
कोई भी व्यक्ति चाहे तो वह शरीर के भीतर आत्मा तथा परमात्मा को देख सकता है, क्योंकि जब तक इन दोनों का शरीर के भीतर निवास रहता है तब तक शरीर आभामय और ताज़ा बना रहता है, किंतु उन दोनों के प्रयाण करते ही स्थूल शरीर सड़ने लगता है। जो व्यक्ति आध्यात्मिक रूप से आगे हैं वह मृत शरीर तथा सजीव शरीर में अंतर्जान कर सकता है। निष्कर्ष रूप में मनुष्य को चाहिए कि तथाकथित आर्थिक उन्नति तथा इंद्रिय तृप्ति में अपना समय न गवाकर परमात्मा तथा आत्मा एवं उनके संबंध को समझने के लिए <clears throat> आध्यात्मिक ज्ञान का अनुशीलन करे। इस प्रकार ज्ञान के बढ़ने से मनुष्य को मोक्ष तथा जीवन का चरम लक्ष्य प्राप्त हो सकता है। कहा जाता है कि यदि कोई तथाकथित सांसारिक कर्तव्यों का परित्याग भी कर दे और मोक्ष मार्ग का अनुगमन करे तो भी वह घाटे में नहीं रहता। किंतु जो व्यक्ति मोक्ष मार्ग को ग्रहण नहीं करता और फिर भी आर्थिक उन्नति तथा इंद्रिय तृप्ति संपन्न करता रहता है, वह सब कुछ खो देता है। इस प्रसंग में व्यासदेव के समक्ष नारद का यह कथन भागवत एक पाँच सत्रह अत्यंत उपयुक्त है। त्यक्त्वा स्वधर्मं चरणां भुजम हरेर भजन पक्वो अत्पतेत्ततो यदि यत्र क्व वा भद्र बुधस्य बुध मुदस्य किम को वार्थ आपतो भजताम सुधर्मतः। यदि कोई व्यक्ति चाहे भावावेश में हो या अन्य किसी कारण से भगवान के चरणारविंद की शरण ग्रहण करता है और यदि काल क्रम में जीवन का चरम लक्ष्य नहीं प्राप्त कर पाता या अनुभव की कमी से नीचे गिर जाता है तो कोई क्षति नहीं होती। किंतु जो मनुष्य भक्ति न करके केवल अपने भौतिक कर्तव्य ही अच्छी तरह निभाता है उसे कोई लाभ नहीं मिलता। <clears throat> ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानंजनशलाकया चक्षुर्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपकदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतः पदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। <clears throat> हरे कृष्णा। <clears throat> सनत कुमार पृथु महाराज को भक्ति के बारे में उपदेश प्रदान कर रहे हैं। तो इन उपदेशों में हम चर्चा कर रहे हैं, देख रहे हैं कि कैसे पृथु महाराज चूंकि अभी गृहस्थ जीवन का निर्वाह कर रहे हैं, तो कैसे एक राजा या गृहस्थ जीवन में जो व्यक्ति है उनको किस प्रकार से अपने जीवन में भक्ति का अनुशीलन करना चाहिए और जो सकाम कर्म हैं या अर्थ का विशेष रूप से उपार्जन करना, क्योंकि चार आश्रमों में जो विशेष रूप से गृहस्थ हैं उनके लिए धन का उपार्जन करना बताया गया है। ब्रह्मचारी है, वानप्रस्थी है, सन्यासी हैं, तो ये तीनों आश्रम के लोग गृहस्थ के ऊपर निर्भर रहते हैं, इसलिए वो अर्थ का उपार्जन नहीं करते, केवल अपने जीवन में भक्ति का उपार्जन करते हैं, भक्ति के अनुशीलन में अपने आप को लगाते हैं। तो गृहस्थ को कुछ अर्थ का उपार्जन करना होता है। तो इसलिए सनत कुमार बता रहे हैं कि कैसे जो बहुमूल्य ये मनुष्य जीवन का समय है उसको धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, मोक्ष का भी तिरस्कार किया गया है भक्ति के संदर्भ में, कि इन चारों में ना लगा करके केवल कैसे भगवान की भक्ति में ही एकमात्र पूरा समय नियोजित करना चाहिए। तो उसके बारे में यहाँ पर वर्णन कर रहे हैं और विशेष रूप से इस श्लोक में यहाँ पर बता रहे हैं कि कैसे सारा समय हम अपना जो है भक्ति में लगाएं। जैसे उपदेशामृत में भी रूप गोस्वामी वर्णन करते हैं कि एक भक्त को अपने चौबीसों घंटे भगवान की सेवा में नियोजित करना चाहिए, उसके अलावा कोई भी समय व्यर्थ के कार्यों में नहीं जाना चाहिए। तो भागवतम में <clears throat> प्रथम स्कंद में सूत गोस्वामी वर्णन कर रहे हैं, कामस्य नेन्द्रिय प्रीति लाभ जीवेत यावता जीवस्य तत्व जिज्ञासा नार्थो यश्चेह कर्म भी, कि जो काम अर्थात इच्छाएं हैं, तो इच्छाएं जो हैं, इच्छाएं होती हैं हर एक जीव के अंदर, जो भी भौतिक जगत में है, अनेकानेक हम सब के अंदर इच्छाएं हैं। तो बताया जा रहा है कामस्य न इंद्रिय प्रीतिर, कि इच्छाओं का उपयोग जो है उनको इंद्रिय तृप्ति की ओर प्रेरित नहीं करना चाहिए। इच्छाएं मन में प्रवेश कर सकती हैं, आ सकती हैं संसार को भोगने के लिए, लेकिन उनको इंद्रिय तृप्ति में नहीं लगाना चाहिए। कामस्य न इंद्रिय तृप्ति, क्योंकि अगर इच्छाओं को हम इंद्रिय तृप्ति में लगाएंगे तो उससे क्या होगा, उससे हमारी समस्या और बढ़ेगी। जितना हम भोग करते हैं तो भोग करने से क्या होता है? रोग होता है। उतना ज़्यादा रोगग्रसित हम होते जाएंगे। तो कितना ग्रहण करना चाहिए, यहाँ पर बताया लाभ जीवेत यावता, जितना शरीर और आत्मा दोनों एक साथ चल सके, शरीर का निर्वाह हो सके, आत्मा उसमें बना रह सके, उतना ही क्या करना चाहिए, लाभो जीवेत यावता, अर्थ का केवल उपार्जन करना चाहिए। उससे ज़्यादा मनुष्य जीवन में अर्थ का उपार्जन हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि जीवन किसके लिए है? जीवस तत्व जिज्ञासा। ये मनुष्य जीवन जो है तत्व जिज्ञासा करने के लिए मिला है, अर्थ का उपार्जन करने के लिए नहीं मिला, धन कमाने के लिए नहीं मिला है कि मुझे अरबपति बनना है, करोड़पति बनना है। आधुनिक समाज में सबका प्रयास ये है, सबके जीवन का लक्ष्य ये है अरबपति बनना। लेकिन शास्त्रों में यहाँ पर बताया जा रहा है जीवस तत्व जिज्ञासा, भगवान के बारे में जिज्ञासा करने के लिए, तत्व मैं कौन हूँ, भगवान कौन है, क्या भगवान के साथ संबंध है, नार्थो यश्चेह कर्म, इसके अलावा और कोई भी जीवन का उद्देश्य नहीं होना चाहिए। तो इस प्रकार से पूरी जीवन की दिशा होनी चाहिए कि कैसे जीवन में हम अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय भगवान को जानने के लिए कृष्ण भावनात्मक में नियोजित कर सकें। और अर्थ की चिंता वो ज़्यादा करने की आवश्यकता नहीं है। उसके लिए जो भगवान की भक्ति में लगा हुआ व्यक्ति है तो भगवान उसके लिए सारी व्यवस्था करते हैं। भगवान बुद्धि देंगे परमात्मा के रूप से, चित्त गुरु के रूप में उसको, कि कैसे बहुत सरलता से उसका धन का उपार्जन हो जाए। पशु समाज में कोई चिंता की आवश्यकता नहीं होती है, भगवान सबको देते ही हैं। वो चिंता करते हैं क्या? चींटी को कन भर, हाथी को मन भर, भगवान ही देते हैं ना। लेकिन मनुष्य ही ऐसा प्राणी है कि वो उसको बहुत बड़ी चिंता रहती है कैसे धन का उपार्जन होगा। तो उसके लिए चिंता कर, भक्ति में अगर लगे हैं तो भगवान उसकी व्यवस्था करेंगे। भगवान भगवद्गीता में वर्णन करते हैं ना, अनन्यास चिंतयन्तो माम ये जना पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्, कि जो अनन्य रूप से अनन्यास चिंतयन्तो माम, मेरी भक्ति में, मेरे चिंतन में लगा हुआ है, और ये जना पर्युपासते, मेरी उपासना कर रहा है। पर्युपासते का अर्थ बताया गया कि भगवान के अलावा और किसी की नहीं उपासना करना, लेकिन किसके लिए? कुछ मांगने के लिए नहीं, भगवान से केवल भगवान को मांगना। ये नहीं कि भगवान से हम कुछ मांग रहे हैं, भगवान मुझे कुछ धन दे दीजिए, कुछ सुंदर स्त्री प्रदान कर दीजिए, नहीं, केवल भगवान से भगवान को ही मांगना, उसको कहा गया है पर्युपासते। और अभियुक्त पूरा घनिष्ठ रूप से भगवान की भक्ति में संलग्न है। तो ये तीन जब योग्यताएं भक्त के अंदर होती, इस प्रकार से भक्त जब कार्य करता है तो भगवान क्या कहते हैं, योगक्षेमम भाव में उसका योगक्षेम अर्थात जो उसके पास है उसकी मैं रक्षा करता हूँ, और जो नहीं है तो उसको मैं प्रदान करता हूँ। भगवान उसको देते हैं, उसकी चिंता करने की आवश्यकता नहीं। इतिहास में हम उदाहरण देख सकते हैं, भक्तों के ऐसे जीवन में बहुत सारे उदाहरण हैं। एक गुजरात में भक्त हुए नरसिंह मेहता, तो उनके पिता का तर्पण श्राद्ध हर साल होता था, तो उनके भाई जो है श्राद्ध करते थे हर साल। लेकिन एक बार उनके भाई ने कहा कि मैं हर साल कर रहा हूँ, अब आप पिता का श्राद्ध करते ही नहीं, इस बार आपको ही करना है। तो उन्होंने बोला कि मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, धन मैं कैसे करूँगा, कोई व्यवस्था नहीं है। तो भाई ने बोला कि नहीं नहीं, मैं तो करूँगा ही नहीं, आप जैसे भी करना है आपको किसी से भी आप मांग करके लाइए, कोई व्यापारी के पास जाइए, और आपको ही इस बार करना है। तो ठीक है, अब बोला है तो क्या करें, करना है। तो एक व्यापारी के पास गए नरसिंह मेहता कुछ मांगने के लिए कि मुझे श्राद्ध करना है तो आप कुछ दान कुछ दीजिए। तो वो व्यापारी जो थे उन्होंने कहा कि ठीक है, आपको मैं कुछ दूंगा, लेकिन आप, आपको, आपके पास क्या है मेरे पास गिरवी रखने के लिए, देने के लिए, मुझे देने के लिए क्या है। तो उन्होंने विचार किया क्या है मेरे पास, कुछ भी नहीं है। बोले मेरे पास तो कुछ भगवान के गीत हैं, वही उनकी एकमात्र संपत्ति थी। तो वो भी थोड़ा अच्छा व्यक्ति था, धार्मिक था। तो उसने कहा ठीक है, चलो भगवान के जो गीत है वही आप बताओ दो। तो नरसिंह मेहता ने गाना चालू किया गीत, तो ऐसे मग्न हो गए कि रात के बारह बज गए। फिर उन्हें ध्यान आया कि समय तो निकल ही गया, श्राद्ध का समय तो चला गया, श्राद्ध करना था। <clears throat> तो वापस आए निराश होकर के। लेकिन जब वापस आए तो भाई उनके बड़े प्रसन्न थे। उन्होंने कहा कि वाह, क्या आपने जो है श्राद्ध किया, ऐसा तो मैंने अपने जीवन में कभी श्राद्ध नहीं किया था। इतने सारे ब्राह्मण और इतने सारे पकवान और सब संतुष्ट होकर के गए। नरसिंह मेहता सोच रहे हैं कि मैंने तो किया ही नहीं, मैं तो केवल भजन का गान कर रहा था, <laughs> भगवान का कीर्तन कर रहा था। तो कीर्तन में लगे हैं, भगवान के स्मरण चिंतन में लगे हैं, तो भगवान ने इधर सारी उनकी व्यवस्था कर दी। तो ऐसे बहुत सारे भक्तों के हम जीवन उदाहरण देखते हैं। तो इसलिए उसकी ज़्यादा चिंता हमें नहीं करनी चाहिए। हमें अपना बहुमूल्य समय लगाना चाहिए कैसे भगवान की, जिससे कि सेवा हो सके। लोग जो है समय अपना व्यर्थ करते रहते हैं समाज में कितनी सारी चीज़ों में जिनका कोई उपयोग नहीं है, कोई उद्देश्य नहीं है, ऐसी चीज़ों में अपना बहुमूल्य समय व्यर्थ गंवाते हैं। एक बार श्रील प्रभुपाद एक स्थान पर भ्रमण करते हुए जा रहे थे, तो एक व्यक्ति जो है एक भुट्टे से एक एक दाने को निकाल रहा था और दाने के अंदर से उसका गूदा निकाल करके खा रहा था। तो prabhupada ने कहा कि इसके पास कुछ कार्य नहीं है, पूरा टाइम अपना वेस्ट कर रहा है, एक एक दाने से और उससे फिर गूदा निकाल करके खाना, तो वो मतलब कितना समय उसमें व्यर्थ चला जाएगा, है ना। उसकी जगह अगर एक एक दाने पर भगवान का नाम ले तो कितना उसको लाभ हो सकता है, लेकिन उसमें समय व्यर्थ गंवा रहा। तो आज के समय में समाज में हम देखते हैं लोग ऐसे ही जो है पूरा समय व्यर्थ गंवाते रहते हैं। जैसे रात के समय आप देखेंगे वो सियार होते हैं ना, सियार जो है पूरा रात भर क्या करते रहते हैं, हुक्की हुई <laughs> चिल्लाते रहते हैं। तो ऐसे यहाँ भी हम देखते हैं, है ना, मंदिर के पास में ही जो है कुछ सियार जैसे लोग रात भर जो है हुक्की हुई करते रहते हैं। और जैसे सूर्योदय होता है तो सूर्योदय के साथ जो है सियार फिर भागता है, तो ये लोग भी सूर्योदय के साथ ही भागते हैं, <laughs> रात भर चिल्लाते। क्या है, केवल समय की बर्बादी, कोई उसका महत्व नहीं। इतना बहुमूल्य समय चाणक्य पंडित बताते हैं, आयुष क्षण एको भी न लभ्यते स्वर्ण दान कोटि भी, कि करोड़ों स्वर्ण मुद्राएं देकर भी जो प्राप्त नहीं किया जा सकता, ऐसे समय को किसमें, संसार के जिनका कोई जिससे संबंध नहीं, ऐसे व्यर्थ के कार्यों में वो अपना बहुमूल्य समय व्यर्थ गंवा देते हैं। तो विशेष रूप से <clears throat> जो भक्ति में लगे हुए लोग हैं उनके लिए यहाँ पर सनत कुमार बता रहे हैं पृथु महाराज के माध्यम से कि हमें अपने जीवन में बहुत महत्वपूर्ण जो समय है उसको महत्वपूर्ण स्थान देना चाहिए कि समय कितना कीमती होता है। एक महान ऋषि हुए हैं लोमस ऋषि। तो लोमस ऋषि क्यों हैं? क्योंकि लोम का अर्थ होता है बाल, उनके शरीर में, पूरे शरीर में बाल ही बाल है। और उनकी आयु कितनी है कि ब्रह्मा जी का एक दिन होता है तो उनके शरीर से एक बाल गिरता है, तो जब सारे उनके शरीर से बाल गिरेंगे तब उनकी मृत्यु होगी। और एक बाल कब गिरता है? जब ब्रह्मा जी का एक दिन पूरा होता है। ब्रह्मा जी का एक दिन मतलब हजार चतुर्युग, <laughs> कितना लंबा समय है। तो एक बार भजन अपना कर रहे थे लोमस ऋषि, तो ब्रह्मा जी आए और ब्रह्मा जी ने कहा कि कुटिया बना लो, थोड़ा कुछ छत तत्र अपने ऊपर जो है धूप आ रही है। तो लोमस ऋषि कहते हैं कि समय कहाँ है, है ना, इसके लिए समय कहाँ है। मतलब आप देखिए उनकी आयु कितनी है कि ब्रह्मा जी का एक दिन पूरा होगा जब एक बाल गिरेगा, और ऐसे उनके शरीर में कितने बाल होंगे, गिनती नहीं होगी, पूरा शरीर उनका बालों से भरा हुआ है। लेकिन वो भी कह रहे हैं कि मेरे पास समय कहाँ है।
और मानव समाज में हम लोग जो हैं, कितना कम समय है, सारा समय यूं हमारा निकल जाएगा, उसमें भी उस समय को हम व्यर्थ इंद्रिय भोग में गंवाते रहते हैं। अर्थ के धर्म, अर्थ, काम, इनके उपार्जन में हम गंवाते रहते हैं, जो कि आवश्यक नहीं है। भक्ति करने से ये सारी चीज़ें सब अपने प्राप्त होगी। जैसे रानी जाती है तो रानी के पीछे पीछे उसकी दासियां अपने आप आती हैं। ऐसे ही बिलमंगल ठाकुर कृष्ण कर्णामृत में बता रहे हैं, भक्तिस्त्वयि स्थिर सरा भगवान यदि स्यात् देवेन्न फलति दिव्य किशोर मूर्ति मुक्ति स्वयं लतांजलि सेवते अस्मान धर्मार्थ काम गते समय प्रतीक्षा। कि जब आपकी शरण में मैं हूँ तो मुक्ति की तो बात ही छोड़ दीजिए, मुक्ति क्या है, वो तो हाथ जोड़े मेरे द्वार पर खड़ी हुई है, निवेदन कर रही है कि भक्त उन्हें स्वीकार कर ले। तो जब मुक्ति स्वीकार हाथ जोड़कर के भक्त के आगे निवेदन कर रही, तो फिर धर्म, अर्थ और काम, इन तीनों की तो, इन तीनों का कहना ही क्या है, वो तो उनके पीछे पीछे अपने आप जो है, जो भक्ति में लगा हुआ व्यक्ति उसके लिए आएंगे। तो इनकी इसलिए क्या है, चिंता नहीं करनी चाहिए। चिंता करने का अर्थ ये नहीं कि हम जो है बस बैठ यहाँ जो भी अब तो भगवान ही करेंगे, भगवान ही देंगे बस। <laughs> तो भगवान को हमें अपनी सेवा में नहीं लगाना है कि बस बैठ गए हम तो अब कुछ भी नहीं करेंगे, अब भगवान देंगे तो ही हम खाएंगे। नहीं, कार्य तो हर एक व्यक्ति को कुछ ना कुछ तो करना ही होता है। नहीं सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशंति मुखा मृगा, शेर भी अगर कार्य करना छोड़ दे तो शिकार अपने आप ऐसा नहीं कि शेर के पास चला जाएगा। तो इसलिए प्रयास करना, लेकिन कैसे? भगवान के मार्ग निर्देशन में, भगवान के मार्ग निर्देशन में अर्थ का उपार्जन करना चाहिए। इंद्रिय भोग से प्रेरित होकर के नहीं करना चाहिए, क्योंकि उससे केवल दुख और कष्ट ही प्राप्त होगा। हम प्रयास कितना ही कर लें, उससे तृष्णा और जो है बढ़ती जाएगी, क्योंकि तृष्णा का कोई अंत नहीं बताया गया। अंतो नास्ति पिपासया संतोष है परम सुखम, इसलिए बताया कि जो पिपासा है, तृष्णा है, उसका कोई भी अंत नहीं है। आप जितना प्रयास करेंगे उतना जो है वो बढ़ती जाएगी। कितने भागवतम में हम उदाहरण देख सकते हैं। महाराज चित्रकेतु, छठवें स्कंद में उदाहरण आता है। पूरा साम्राज्य था, सब कुछ था, लेकिन फिर भी संतुष्ट नहीं थे, फिर भी संतोष उनको नहीं था, कष्ट था, दुख था। इसी प्रकार से ययाति महाराज, ययाति देवयानी, कितना? हजार सालों तक उन्होंने भोग किया। तो उसके बाद ययाति महाराज कहते हैं, पूर्णम वस्त्र सहस्त्रम में विषयान सेवतोस्कृत तथापि चानुसबनम तृष्णा तेषुपजायते। कि पूर्ण वर्ष सहस्त्रम, हजार वर्षों तक मैंने जो है अपने आप को इंद्रिय भोग में लगा करके रखा, विषयों में लगा करके रखा, उन विषयों की मैंने इंद्रिय विषयों की, इंद्रियों की सेवा की, तो भी क्या है, तथापि चानुसबनम तृष्णा तेषुपजाय, उससे भी मेरी इच्छाएं जो हैं अभी समित नहीं हुई, बल्कि और ज़्यादा जो है बढ़ गई हैं। हाँ, उसका परिणाम क्या हुआ कि और ज़्यादा बढ़ गई है। इसलिए बताते हैं आगे यति महाराज ने, जातु काम कामा नाम उपभोगे न साम्यति हविषा कृष्ण वर्तेव भूय एवाभिवर्धते। कि जो इंद्रियां हैं, जो कामनाएं हैं, इच्छाएं हैं, न जातु काम काम उपभोगे न साम, उनको भोगने से वो शांत नहीं होगी। जैसे यज्ञ में हविषा कृष्ण वर्तेव, यज्ञ में आप जो है आहुति डालेंगे, घी डालेंगे, तो उससे अग्नि कोई शांत होने वाले नहीं है। जितना आप घी डालते जाएंगे उतनी ही और अग्नि जो है वर्धते, हविषा कृष्ण वर्ते भूय एवाभिवर्धते, एवाभिवर्धते अर्थात बढ़ती जाती है और ज़्यादा प्रज्वलित होती जाती है। तो इस प्रकार से जो है ये इच्छाएं बताई गई कि कितना भी हम प्रयास करेंगे तो भी उसका परिणाम क्या होगा, अंततोगत्वा उससे कभी भी तुष्टि पूर्ण रूप से संतोष प्राप्त नहीं होगा। संतोष प्राप्त होगा उनको छोड़ने में, जब उनका हम त्याग करेंगे। जब तक उनको अपनाए हुए हैं, उनको स्वीकार किए हुए हैं, तो परम सुख की प्राप्ति नहीं हो सकती। इसलिए शास्त्रों में त्याग करने के लिए बताया गया, वैराग्य का मार्ग बताया है। इसलिए पृथु महाराज को यहाँ पर बता रहे हैं कि आप जो है अपने आप को भगवान की सेवा में लगाइए। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, इनके लिए अपना समय जो है व्यर्थ मत गवाइए, इनकी ज़्यादा चिंता मत कीजिए। तो इसलिए हमें बहुत ज़्यादा विचार भगवान की इच्छा से, भगवान की कृपा से, ठीक है भगवान ने दे दिया तो उसको हम स्वीकार कर लेंगे, नहीं दिया तो जो भी जैसी भी स्थिति हो, जिस प्रकार से भी स्थिति हो, उस स्थिति में रह कर के भगवान का भजन करने का प्रयास करना चाहिए। भौतिक परिस्थितियों को, भौतिक स्थिति को सुधारने का प्रयास नहीं करना चाहिए कि मैं भौतिक स्थिति को सुधार लूँगा फिर अच्छे से भक्ति करूँगा, शांति से भक्ति कर पाऊँगा। नहीं, कभी नहीं हो पाएगा। भौतिक स्थिति में कभी सुधार हो ही नहीं सकता, है ना। आप प्रयास, हो सकता है किसी ने प्रयास किया, प्रयास करके धन कमा लिया, फिर धन कमाने के बाद पता लगा कोई चोर ले गया, है ना। जैसे मधुमक्खी होती है तो मधुमक्खियाँ अलग अलग फूलों से शहद एकत्रित करती हैं और शहद एकत्रित करके वो सोचती है अब हम इन शहद इस शहद का भोग आराम से जो है पहले इकट्ठा कर लेते हैं, फिर अब भोग करेंगे। लेकिन शहद चोर आता है, मक्खियों को मार करके, आग जला करके, धुआं करके और शहद ले जाता है। क्या लाभ होता है? इतनी मेहनत उन्होंने की, कुछ लाभ नहीं हुआ। ऐसे ही भौतिक जगत में हम देखते हैं बहुत सारे व्यक्ति जो है धन प्राप्त करने के लिए प्रयास करते रहते हैं कि पहले धन को इकट्ठा कर लेते हैं, फिर आराम से शांति से उस धन को भोगेंगे। तो धन इकट्ठा करते हैं और उसके कुछ समय बाद ही फिर मृत्यु हो जाती है, मर जाते हैं। करोड़ों रुपया जो है बैंक में ही है या परिवार वाले उसको भोग करेंगे, तो आपके हाथ में तो क्या लगा, कुछ नहीं लगा। माया मिली न राम, है ना, ना तो माया मिल पाई, ना भजन कर पाए भगवान का, <laughs> कुछ भी नहीं हो पाया। क्या लाभ है तो उसके पीछे भागने से, है ना। तो इससे अच्छा है कि जो जिसकी गारंटी है कि जो मार्ग पर हम चल सकते हैं, प्राप्त हो सकता है, उसके लिए प्रयास करना चाहिए। भगवान की भक्ति के लिए हमें प्रयासरत होना चाहिए। तो <clears throat> यहाँ पर जो है उसके लिए बताया जा रहा है कि जो ये सकाम कर्म या अर्थ इंद्रियों को भोग करने की जो आसक्तियाँ हैं, हालांकि वो आसक्तियों से निकलना इतना आसान नहीं होता है, सरल नहीं होता है। तो उसके लिए यहाँ पर आवश्यक जो सबसे महत्वपूर्ण है वो बताया जा रहा है कि कैसे भगवान जो हैं इसके लिए जीव को निरंतर प्रेरित करते हैं। जो भाग्यवान कोई जीव अगर होता है, कृष्ण यदि कृपा करे कौन भाग्यवान है, गुरु अंतर्यामी रूपे सिखाए आपने। कि जो संसार में हम सब भ्रमण कर रहे हैं अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए, काम और क्रोध के बस में होकर के, काम क्रोधेर, काम और क्रोध के दास बन करके, है ना, चैतन्य चरितामृत में बताया गया, काम क्रोधेर दास हैया माया लाठी खाए, भ्रमिते भ्रमिते यदि साधु वैद्य पाए। तो अगर हम जो साधु है, जो कि वैद्य हैं, वो अगर मिल जाते हैं तो दवाई देते हैं फिर साधुजन। तो उस दवाई से क्या होता है, तार उपदेशे मंत्रे पिशाची पलाए, उनके उपदेश रूपी मंत्र से जो माया रूपी पिशाची है वो भाग जाती है। और उसका फल क्या होता है कि कृष्ण भक्ति पाए तवे कृष्ण निकट जाए। उससे कृष्ण भक्ति का उनको बीज प्राप्त होता है और वो बीज प्राप्त होने से फिर भगवान के समीप, भगवान के निकट ऐसे जीव पहुंच पाते हैं। तो इसलिए यहाँ पर तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद बता रहे हैं कि कैसे भगवान जो है भाग्यवान जीव को निरंतर उपदेश देते हैं दो रूपों में। एक तो अंदर से चैत्य गुरु परमात्मा के रूप से उपदेश देते हैं कि ये संसार से किस प्रकार से निकलना है, और दूसरा फिर बाहर से प्रमाणिक गुरु के रूप में उपदेश देते हैं। कैसे उपदेश देते हैं? श्रवण और कीर्तन की विधि के माध्यम से, क्योंकि कृष्ण के गुरु के उपदेश क्या हैं, उनके माध्यम से श्रवण करना। तो वो श्रवण और कीर्तन की विधि के माध्यम से हमें क्या है, उनके द्वारा उपदेश प्राप्त होते हैं। और उन उपदेशों को अगर हम स्वीकार करें तो आगे इसके कुछ श्लोकों के बाद जो है आएगा, यत पाद पंकज पलास विलास भक्त्या कर्माशयम ग्रथितमुद ग्रथयन्ति सन्तः तद्वन्न रिक्त मतयो यतयो पिरुद्ध स्तोत्रो गणास्तमरणम भज वासुदेवम। कि जो जिसने भगवान के चरण कमलों में शरण ले ली है, यद पाद पंकज पलास विलास भक्त्या कर्माशयम ग्रथित मुद ग्रथयन्ति सन्तः, जो ये आसक्तियां हैं, कर्मों की ग्रंथियां हैं, उनको ऐसा व्यक्ति केवल काट सकता है, तोड़ सकता है भक्ति योग के द्वारा। इसके विपरीत जो भी रिक्त मतयो, रिक्त मतयो अर्थात कर्मी, ज्ञानी, योगी, ये सब भक्ति से रिक्त होते हैं, इनके अंदर कोई भी भक्ति नहीं होती, केवल अपना जो है प्रयास होता है, वो अपने प्रयास से सब कुछ करना चाहते हैं। तो ऐसे जो कि भक्ति से रिक्त जिनकी मति है, उनके द्वारा प्रयास करने पर भी वो कभी भी अपनी इंद्रियों पर पूर्ण रूप से विजय प्राप्त नहीं कर पाते, उनको बस में नहीं कर पाते। लेकिन जो जिसने भगवान की शरण ली हुई है, तो वो व्यक्ति बहुत सरलता से ये कर्मों के चक्र से निकल जाता है। तो उसके लिए विधि क्या है? विधि है श्रवण और कीर्तन की विधि। इसलिए चैतन्य महाप्रभु ने इसको कहा है संकीर्तनम परम विजयते श्री कृष्ण संकीर्तनम। कि श्री कृष्ण संकीर्तन की परम विजय हो। श्री कृष्ण संकीर्तन क्यों? क्योंकि संकीर्तन में दोनों चीज सम्मिलित है, श्रवण और कीर्तन। भगवान के बारे में श्रवण करना और कीर्तन। और वो कैसा होना चाहिए? वो होना चाहिए एक प्रमाणिक गुरु के अनुगत्य होकर के, क्योंकि उसका उद्देश्य क्या है? उसका उद्देश्य है भगवान का स्मरण होना। श्रवण और कीर्तन का उद्देश्य होना चाहिए भगवान का स्मरण होना। श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम, इसलिए बताया गया। अगर स्मरण नहीं हो रहा है भगवान का और कोई श्रवण कीर्तन कर रहा है तो इसका अर्थ क्या है कि सही से श्रवण कीर्तन नहीं हो रहा है, सही चेतना में नहीं हो रहा है, सही भावना में नहीं हो रहा है। क्योंकि अगर सही रूप से हम करेंगे एक गुरु के अनुगत्य होकर के, बहुत सारे आज के भक्तों में भी हम देखते हैं कि लोग हालांकि श्रवण कीर्तन करते हैं, लेकिन आजकल यूट्यूब का समय है तो कैसे श्रवण कीर्तन होता है, कहीं से ये थोड़ा सा सुन लिया, कहीं से ये सुन लिया, चलो ये सुन लिया, यहाँ ये अच्छा बोल रहे हैं, थोड़ा सा ये क्लिप, ये क्लिप। <laughs> आजकल तो शॉर्ट क्लिप का ज़माना भी चल रहा है, तो इसलिए। लेकिन एक गुरु के अनुगत होकर के अच्छे से उनकी वाणी को सुनना है, वो तो हो ही नहीं पाता है। वो तो बस इसलिए दीक्षा से पहले कि हाँ ठीक है, अभी कंपलसरी है, सुनना है हमें इतने प्रवचन, तो चलो सुन करके हम कम से कम दीक्षा ले लेते हैं। उसके बाद तो बस जो अच्छा लगता है, ये भक्त यहाँ से अच्छा बता रहे हैं, ये अच्छा बता रहे हैं, बस। तो आज शॉर्ट्स में उसको सुनकर ही सोचते हैं कि हमारा श्रवण हो गया। <laughs> लेकिन वो अनुगत्य, गुरु के अनुगत्य वो श्रवण नहीं हो रहा है। तो ऐसा कितना भी आप सुने, है ना, डेली वो छोटा छोटा करके आप जो है दो घंटे सुन लें, तीन घंटे सुन लें, और इस प्रकार से आप हरिनाम भी कर रहे हैं, जब भी कीर्तन भी हो रहा है, तो भी उसका फल स्मरण नहीं हो पाएगा, क्योंकि वो गुरु के अनुसरण करते हुए नहीं हो रहा है। तो इसलिए समझने की आवश्यकता है इसको कि श्रवण और कीर्तन से क्या होना चाहिए, स्मरण होना चाहिए भगवान का। केवल नाम, भगवान भगवदगीता में क्या बता रहे हैं, अंते नारायण स्मृति, अंत में भगवान का स्मरण होगा तो ऐसा व्यक्ति भगवान के धाम जा पाएगा। भगवान का नाम लेने के लिए नहीं बताया गया है। नाम तो लोग बोलते हैं कि गांधी ने भी ले लिया था मृत्यु के समय, उसके मुख से भी राम नाम निकल गया था, तो क्या भगवान के धाम गया वो? है ना। अजामिल, अजामिल ने भी मृत्यु के समय भगवान का नाम लिया था, लेकिन स्मरण नहीं हुआ। तो इसलिए विष्णुदूतों ने क्या कहा कि आपने नाम तो लिया है तो उसका फल है कि आपके पाप नष्ट हो गए, लेकिन भगवान का स्मरण आपने नहीं किया, तो इसलिए क्या है कि आप जाइए हरिद्वार और वहाँ पर आप भगवान का स्मरण कीजिए, तब फिर हम आएंगे आपको दोबारा से लेने के लिए। तो जब स्मरण किया उन्होंने बाद में, तब फिर विष्णुदूत आए और लेकर के भगवान के धाम गए। तो इसलिए ये फल बताया, कीर्तन स्वभावे स्मरण प्रभाव, कीर्तन प्रभावे स्मरण स्वभावे।
कि हमें भगवान का स्मरण आना चाहिए, स्मरण होना चाहिए, तो हमारा श्रवण और कीर्तन गुरु के अनुगत्य में सही रूप से चल रहा है। और ऐसा नहीं कि स्मरण बस हो गया तो उसी से हम संतुष्ट हो गए, ठीक है बस अब तो पूर्णता प्राप्त हो गई, नहीं, उसी से संतुष्ट नहीं होना चाहिए। उसके आगे भी विधियां प्रहलाद महाराज जो है विधि दे रहे हैं, उसके आगे ये तो भागवत जो है विधि है, है ना। इसके आगे पांचरात्रि की विधि, अर्चनम वंदनम दास्यम, तो ये दोनों जो है सम्मिलित रूप से जब हम अपने जीवन में पालन करते हैं, भागवत विधि और पांचरात्रि की विधि, तो इसका जो उद्देश्य है वो क्या है? भगवान के चरण कमलों में पूर्ण समर्पण, पूर्ण शरणागति, वो इसके माध्यम से हमारे अंदर प्रकट होनी चाहिए, वो हमें प्राप्त होना चाहिए, जिसको कि आत्मनिवेदन भी कहा गया। आत्मनिवेदन या समर्पण, शरणागति, प्रपत्ति, अनेक अनेक शास्त्रों में इसके लिए शब्द प्रयोग किए गए। तो यह हमेशा ध्यान में होना चाहिए कि श्रवण कीर्तन हम कर रहे हैं किस लिए? हमें अपने शुद्धिकरण के लिए करना है, जिससे कि शुद्धिकरण करके हम क्या कर पाएँ, भगवान के पूर्ण रूप से शरणागत हो पाए। क्योंकि जब तक हमारा शुद्धिकरण नहीं होगा, जब तक अनर्थ हैं, पाप हैं हृदय में, तो वो हमें शरणागत नहीं होने देते, शरणागति हमें लेने से रोकते हैं ना। जब तक हमारे अंदर अनर्थ या पाप रहेंगे तो वो रोकेंगे हमें। तो इसलिए ये श्रवण और कीर्तन की विधि है कि हम किस लिए करते हैं, हमारा जिससे आत्मशुद्धिकरण हो। तो शुद्धिकरण जैसे जैसे होगा, जिस अनुपात में शुद्धिकरण होगा, तो हम उतनी तीव्रता के साथ हमारे अंदर वो उत्सुकता, लोल्यम आता जाएगा, भगवान को प्राप्त करने की इच्छा जो है वो बढ़ती जाएगी, उतनी शरणागति को हम ग्रहण कर पाएंगे। ये बहुत ही आवश्यक है। और भगवान की जब कोई व्यक्ति जो है शरणागति ले रहा है तो शरणागति पूर्ण समर्पण इतना आसान नहीं, उसके लिए बहुत सारी जो है परीक्षाएं देनी पड़ती है, है ना, परीक्षाओं से गुजरना पड़ता है, तब समर्पण होता है। ऐसा नहीं कि बस हाँ ठीक है अभी हमने घर बार छोड़ दिया, है ना, ब्रह्मचारी आश्रम में आ गए, कोई सन्यासी भी हो गए, तो केवल वो बाहरी रूप से समर्पण नहीं हो जाता। वो एक स्तर पर ठीक है, कुछ स्तर पर उसको शरण कहा जाएगा, लेकिन वास्तविक शरण तो जब हम श्रवण कीर्तन और स्मरण और उसके बाद अनेक अनेक जो हैं परीक्षाओं से होकर के जब गुजरते हैं, तब वास्तव में पूर्ण रूप से समर्पण हो पाता है। जो नया भक्त है, अभी श्रवण कीर्तन ही ठीक से नहीं हो रहा है, रोते रोते तो मालाएं हो रही हैं, तो उनकी क्या परीक्षा होगी, है ना। छोटे मोटे बच्चों की क्या परीक्षा होगी, पता है कि इनकी परीक्षा लेंगे तो ये तो फेल ही होना है, फेल हो जाएंगे। <laughs> तो परीक्षा भी महान भक्तों की ली जाती है, देना पड़ता है, लेकिन सबको महान भक्त बनने से पहले, शुद्ध भक्त बनने से पहले उससे गुजरना आवश्यक है, है ना। जैसे कल त्रिभंगानंद प्रभु बता रहे थे ना, हीरे को घिसाई होना बहुत ही आवश्यक होता है, तभी चमकता है। जब तक अग्नि में नहीं जाएगा सोना तो उसमें निखार नहीं आता, तब तपना ही पड़ता है, तभी क्या होता है, वो पूर्णता प्राप्त हो पाती है, उसके बिना संभव नहीं है। और महान आचार्यों के जीवन से हम देख सकते हैं, श्रील प्रभुपाद के जीवन, उनको जो है कितने सारे संकट कष्ट, प्रभुपाद लीलामृत में आप पढ़ेंगे तो कितनी सारी जो है परीक्षाओं का सामना करना पड़ा। भक्ति सिद्धांत महाराज लोग तो मारने का प्रयास कर रहे थे उनको, नरोत्तम दास ठाकुर ना, उनको भी मारने का प्रयास किया। तो कितना हम जो है इस प्रकार से देखते हैं। प्रहलाद महाराज के तो जीवन में स्वयं भगवान ने ही परीक्षा ले ली है ना, जिनके लिए भगवान प्रकट हुए हैं और उसके बाद भी अभी उनकी परीक्षा ले रहे हैं। नरसिंह भगवान क्या बोल रहे हैं, मैं बहुत प्रसन्न हूँ, मांगो क्या चाहिए वरदान, है ना, तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ मैं। तो भगवान देना चाहते हैं, अभी क्या आप मांगेंगे, है ना, कोई भौतिक इच्छाएं क्या है। तो प्रहलाद महाराज बड़े चतुर थे, क्योंकि महाभागवत तो महान है, तो इसलिए प्रहलाद महाराज ने क्या मांगा, ऐसा भी नहीं बोल सकते कि भगवान मुझे तो कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि भगवान देना चाहते हैं और भगवान का फिर अनादर हो जाएगा वो तो। भगवान कुछ वर देना चाहते हैं और आप कोई लेना नहीं चाहते, आप इतने अहंकारी हो गए कि नहीं मुझे कोई आपके वर की आवश्यकता नहीं है। तो इसलिए प्रहलाद महाराज ने क्या, ठीक है आप देना चाहते तो इसको नकार नहीं सकते। तो क्या कहा प्रहलाद महाराज ने, यदि दासी में कामान वरांस त्वम वरदर्शभ कामानाम हृदय संरोहम भवतस्तु वृणे बनाम। ठीक है, आप वर देना चाहते हैं तो ये वर दीजिए कि कोई वर मांगने की इच्छा ही नहीं रहे। <laughs> कामानाम हृदय संरोह, हृदय में कोई कामना ना रहे, ये आप मुझे वर प्रदान किए। तो भगवान का वर भी पूरा हो गया, प्रहलाद महाराज फंसे भी नहीं कि कुछ भौतिक इच्छाएं जो है हमने मांग ली। तो इस प्रकार से भी भगवान माया की तो परीक्षा होती है, भगवान भी स्वयं भी देखेंगे कि कितना जो है इनके अंदर प्रेम है वास्तव में मेरे लिए। बलि महाराज जिनका की वर्णन आता है, हम देखते हैं पूर्ण समर्पण में, तो क्यों बलि महाराज का ही वर्णन आता है पूर्ण समर्पण में? क्या दूसरे भक्त उनकी जो है शरणागति नहीं है? वो शरणागत नहीं है। प्रहलाद महाराज है, पांडव हैं, द्रौपदी हैं, भीष्म पितामह हैं, तो क्या वो शरणागत भक्त नहीं है?
फिर क्यों हम कहते हैं कि बलि महाराज जो है उन्होंने पूर्ण रूप से समर्पण किया, उनका नाम क्यों आता है? क्योंकि उनका जीवन जो है बहुत ही विशेष उनके जीवन की घटना है, है ना, कि गुरु उनके विरोध में हो गए, गुरु ने ही छोड़ दिया, त्याग कर दिया। तो ऐसा अगर हो जाए कि गुरु ही आपको छोड़ दे, सारे भक्ति छोड़ दें, यार ये तो बेकार भक्त हैं, तो फिर क्या होगा, है ना। ऐसे भक्त तो हम देखते हैं कि पतली गली से निकल लेते हैं, कभी दिखाई नहीं देते वो, <laughs> गुरु ने क्योंकि त्याग कर दिया है। तो और बलि महाराज को तो सबके सामने वहाँ पर जो है तिरस्कार हो रहा है। तो अकेले में भी हम देखते हैं कि कोई अगर कर दे इस प्रकार से, कोई वरिष्ठ भक्त बोल दे, तो उसमें लोग जो है छोड़ करके चले जाते, कभी दिखाई नहीं देते। एक जेके रोड पर एक जो है व्यक्ति आता था, बहुत सारे वो प्रवचन के बाद जो है उटपटांग प्रश्न करता था। तो एक बार Savyasachi प्रभु ने थोड़ा चिल्ला दिया, क्या तुम्हारे ऐसे प्रश्न से क्या लाभ होगा, है ना, पूरा जीवन अपने व्यर्थ गंवा रहे हो तुम। उसके बाद से जीवन में कभी दिखाई नहीं हो <laughs> क्योंकि सबके सामने उसको लगा मेरी बेइज्जती हो गई, <laughs> जबकि उसके वास्तविकता के लिए था वो। तो ऐसे अगर इस प्रकार की स्थिति हो तो हम तो छोड़ ही देंगे, क्योंकि हमारा तो वो स्तर ही नहीं है, है ना। और सिर्फ यही उनके साथ नहीं हुआ, स्वयं भगवान जो हैं, भगवान ने उनको दंड दिया, नरक में डाल दिया, बांध दिया पास में। वामनदेव भगवान जो है स्वयं उनको सबके सामने जो है पास में बांध दिया। तो ये हो जाए, और सारे उनके रिश्तेदार, रिलेटिव्स, पत्नी, वो भी सब उनका तिरस्कार कर रहे हैं, उन पर थूक रहे हैं, बोले क्या आपने सब साम्राज्य दिया, हम क्या करेंगे, हम कैसे खाएंगे। <laughs> तो सब, हर कोई जो है पूरा विपरीत हो गया है विरोध में, लेकिन फिर भी भगवान की शरण उन्होंने नहीं छोड़ी। तो इसलिए उनका जो है नाम आता है। रूप गोस्वामी <clears throat> एक अब पद्यावली में अपने जो है उसमें बता रहे हैं, क्षोणी पतित्वम अथवैकम अकिंचनत्वम नित्यम ददासि बहुमानम अथ अपमानम वैकुंठवासम अथवा नरके निवासम हा वासुदेवा मम नास्ति गतिस्त्वादन्य। कि आप जो हैं क्षोणी पतित्वम अथवा अकिंचनत्वम, आप जो है मुझे संसार का राजा बना दीजिए या अकिंचनत्वम एक भिखारी बना दीजिए, वो आपका निर्णय, आप ये कर सकते हैं। नित्यम बहुमानम अथ अपमानम, आप चाहें तो मुझे बहुत सारा सम्मान प्रदान कर सकते हैं कि सारा देश, सारा समाज सब मेरा सम्मान कर रहा है और आप चाहें तो ये कर सकते हैं कि ये सारे लोग मेरा तिरस्कार कर रहे हैं, मेरा अपमान कर रहे हैं, मुझ पर पत्थर फेंक रहे हैं। वैकुंठ वासम अथवा नरके निवासम, आप चाहें तो वैकुंठ में मुझे वास दे सकते हैं अथवा नरक में निवास दे सकते हैं, क्योंकि आपके पास ये दो विकल्प हैं, दो ऑप्शन हैं, लेकिन मेरे पास दो विकल्प नहीं है। रूप गोस्वामी वर्णन कर रहे मेरे पास तो केवल एक ही विकल्प है। हाँ वासुदेवा मम नास्ति गतिस्त्वादन्या, कि ये सब आप चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन फिर भी आप ही एकमात्र जो है मेरी जीवन की गति है, इसके अलावा मेरे जीवन में और कोई गति नहीं होगी। क्योंकि आप अगर छोड़ देंगे, त्याग कर देंगे तो जाएंगे कहाँ, फिर जन्मों के बाद आना पड़ेगा, <laughs> भगवान की शरण में ही आना पड़ेगा। अगर कोई जो है ऐसे अपमान और इस प्रकार के तिरस्कार उसको जो है ले ले अपने ऊपर मिथ्या अहंकार बस, जो कि होता है भक्ति में जीवन में, लोग जो है थोड़ा सा कुछ हो जाए तो फिर भक्ति छोड़ देते हैं, लेकिन उससे क्या लाभ होगा? छोड़ करके आपको बाद में भी आना तो वापस भक्ति में जीवन है ना, शरण तो लेनी ही होगी। तो इसलिए रूप गोस्वामी बता रहे कि कोई दूसरी जो है मेरी गति नहीं है, मेरे पास तो एकमात्र ये एक ही विकल्प है कि मैं हर स्थिति में केवल आपकी ही शरण लेनी है, आप ही मेरे सर्वस्व हैं। तो ये बलि महाराज का पूरा जीवन का लक्ष्य था, इसलिए सब कुछ उनके साथ हुआ तो भी भगवान की शरण में ही वो रहे, इसलिए उनका पूर्ण समर्पण आत्मनिवेदन में भगवान ने वो कृपा वो फल उनको जो है प्रदान किया। क्यों? क्योंकि उनके अंदर वो योग्यता थी, है ना। उसके लिए पात्रता भी चाहिए, योग्यता भी चाहिए। अगर योग्य व्यक्ति नहीं है तो वो उसको प्राप्त नहीं हो पाएगा। तो उसके लिए पात्रता क्या बताई गई है, ये स्तर पर आने के लिए श्रवण कीर्तन के माध्यम से चेतन महापुरुष चार चीजें जो हैं बता रहे हैं: दीनता, सहिष्णुता, दूसरों को सम्मान देना और स्वयं मान की इच्छा न करना। तृणादपि सुनिचेन तरोरपि सहिष्णु अमानिना मानदेन कीर्तनीय सदा हरि। ऐसा व्यक्ति जो है सही चेतना में श्रवण कीर्तन करके उसको भगवान का स्मरण होगा और वो भगवान के पूर्ण रूप से समर्पित हो सकता है, जिसके अंदर दीन भाव है। दीन भाव अर्थात कि अपनी वास्तविक स्थिति को समझना कि मैं कितना पतित हूँ, अपने आप को महान नहीं सोचना। आधुनिक जगत में तो हर कोई महान सोचता है, ईश्वर हो अहम अहम भोगी, मैं महान हूँ, मैं ईश्वर हूँ। तो दीन जो है अपने आप को मानना। जैसे रूप गोस्वामी और सनातन गोस्वामी जब चैतन्य महाप्रभु की शरण में जाते हैं तो वो कहते हैं, मत तुल्यो नास्ति पापात्मा नापराधी च कश्चन परिहारे लज्जा में किम ब्रुवे पुरुषोत्तम है। कि हम जो है इतने पापी व्यक्ति, मत तुल्यो, मेरे से अधिक कोई पापी नहीं है। रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी तो विनम्रता बस बोल रहे हैं, हमारे लिए वो वास्तविकता है <laughs> कि मेरे समान कोई पापी, मत तुल्यो नास्ति पापात्मा, ना अपराधी च कश्चन है, और मेरे समान कोई अपराधी नहीं है। इतने पाप और मैंने अपराध किए हैं कि उनको करते हुए परिहारे भी लज्जा में, मुझे लज्जा भी नहीं आती, मुझे शर्म भी नहीं आती है। किम ब्रुवे पुरुषोत्तम, उनको छोड़ने की तो बात दूर रही, मुझे लज्जा ही नहीं आ रही तो मैं छोड़ूंगा कहाँ से, है ना। तो ये हमारी वास्तविकता है। जैसे कृष्णदास कविराज गोस्वामी भी वर्णन करते हैं चैतन्य चरितामृत में, मूर्ख नीच क्षुद्र मुई विषय लालच, वैष्णव आज्ञावली करे एते के साहस, कि मेरे अंदर कोई योग्यता नहीं, मूर्ख हूँ मैं, नीच हूँ, क्षुद्र हूँ, विषयों का लालची हूँ। तो क्या वो ऐसे हैं? वो भी उनकी विनम्रता है, वो भी हमारे लिए बोल रहे हैं, हमारे लिए ये वास्तविकता है, है ना। हमारे अंदर सब ये सब कूट कूट कर भरे हुए हैं, है ना। हम विषयों के लालची हैं, है ना। तो ये इस भावना को, इसको कहा गया दीनता, इसको हमें अपने जीवन में स्वीकार करना चाहिए। और सहिष्णुता, दूसरा जो बताया गया वो क्या है? सहिष्णुता। सहिष्णुता अर्थात भोग की इच्छाओं को सहन करना, उनको हमें सहन करना चाहिए। तो जितना भोग की इच्छाओं को हम सहन करेंगे और हमारी सहनशीलता उससे बढ़ती जाएगी। तो फिर हम मान अपमान और ये सब चीज़ से परे जाए। किसी भी स्थिति में फिर वो व्यक्ति भक्ति जिसने भोग की इच्छाओं को सहन कर लिया है, तो फिर ऐसा व्यक्ति जो है भक्ति छोड़ नहीं पाएगा। हर स्थिति में वो भक्ति, भले ही उसको कोई भी स्थिति में आप रख दो, बलि महाराज के जैसे नरक में भी क्यों ना फेंक दो, क्योंकि भोग की इच्छाओं को उन्होंने सहन कर लिया। तो भोग की इच्छाओं को जितना हम सहन करेंगे उससे हमारे अंदर सहनशीलता बढ़ती है। और क्या सहन करना है? कई बार जो नए भक्त हैं तो वो आपका अपमान करेंगे, आपका तिरस्कार करेंगे, क्योंकि उनको ज्ञान नहीं है। तो क्या करे, उसको सहन करना पड़ेगा आपको, है ना। तो उसको सहन करना। कई बार आपकी गलती नहीं है तो भी वरिष्ठ जो हैं कुछ आपको कह सकते वो, तो उसको सहन करना, तो ये सहनशीलता है। <clears throat> दीनता, सहनशीलता। फिर मान जो है देना, दूसरों को सम्मान देना, मान देना। तो मान देने का अर्थ ये नहीं बस हाँ ठीक है कोई किसी से हम मिले तो उनको अच्छा सम्मान दे रहे हैं, जैसे गुरु आए, गुरु को सम्मान दे रहे हैं, उनको माला पहना रहे हैं, उनकी आरती कर रहे हैं, पाद प्रक्षालन कर रहे हैं, लेकिन जो आदेश से बात है वो गुरु की मान ही नहीं रहे, तो फिर वो कैसे मान देना हुआ? वो कोई मान देना हुआ? हाँ।
बाहरी रूप से सब क्रियाएं कर रहे हैं लेकिन बात नहीं मान रहे हैं। तो वास्तविक जो है सम्मान मान देने का अर्थ क्या है? गुरु की बात मानना, उनके आदेशों को पालन करना, वो वास्तव में मान देना हुआ किसी को भी। और साथ में अमानिना, तो तब वास्तव में फिर हम अमानिना मान देन भी हो पाएंगे। हमारे स्वयं के अंदर अपने सम्मान के लिए, मान के लिए कोई इच्छाएं नहीं रहेंगी। तो इस प्रकार से जब कोई व्यक्ति ऐसे जो है हम गुरु के अनुगत्य होकर के ये भक्ति की विधि का श्रवण कीर्तन का पालन करेंगे तो उससे स्वाभाविक रूप से भगवान का स्मरण और भगवान की शरणागति को हम ग्रहण कर पाएंगे। फिर उसमें भगवान हमें खुद शक्ति प्रदान करेंगे। परीक्षाएं भी होंगी लेकिन भगवान, जिसे यहाँ पर बताया चैत्य गुरु के रूप में निर्देश देते हैं कि कैसे उससे निकलना है, कैसे उसको सहन करना, वो सब कुछ भगवान परमात्मा के रूप से निर्देश देंगे कि ये व्यक्ति कहीं भी विचलित हुए बिना सीधा मेरी शरण में जाए, मेरे पास आ जाए। तो वो भगवान सारी व्यवस्थाएं करेंगे। लेकिन उसके लिए ये सारी प्रक्रिया विधियां इस प्रकार से हमारे जीवन में होनी चाहिए। हरे कृष्णा। तो यहाँ पर हम विराम देंगे। कोई अगर प्रश्न है जिज्ञासा इसके संबंध में पूछ सकते हैं।
तो आप श्रवण के बारे में बता रहे थे गुरु के अंदर में जो भी हम सुन रहे हैं कीर्तन श्रवण कीर्तन करके अंतर्ज्ञान लेकिन जो लोग बाहर के वो श्रवण के नाम पे जो दीक्षा के बाद कुछ शॉर्ट वीडियो देखते हैं, दो घंटे हम बोलते हैं हमारा श्रवण हो गया। लेकिन जो बाहर के भी है वो श्रवण नहीं कर रहे, लेकिन शॉर्ट्स देख रहे हैं। तो वो ये सब पूछ सकते हैं कि जो वो कचरा कुछ ऐसे वीडियो नहीं देख के भगवान के बारे में सुन रहे हैं तो कुछ तो लाभ नहीं।
हाँ, कुछ लाभ हो सकता है, ठीक है, लेकिन कुछ लाभ हमें नहीं करना है ना। हमें तो मनुष्य जीवन में पूर्णता प्राप्त करनी है, पूर्ण रूप से भगवान को कृष्ण प्रेम, वो जीवन का लक्ष्य है ना। ऐसा नहीं कि थोड़ा कुछ कर लिया हमने, ठीक है, थोड़ी भक्ति हो गई, वो नहीं। तो पूरा उसका जो उद्देश्य है, उसका लक्ष्य है, वो हमें समझना चाहिए। तो उसके लिए तो सही रूप से जब आप करेंगे तभी लाभ हो पाएगा। कुछ तो लाभ होगा ही, लेकिन उससे कृष्ण प्रेम प्राप्त नहीं होगा केवल कुछ लाभ होने से। और ना ही हमारे अनर्थ भी हटेंगे, हम अपने अनर्थों को भी पूर्ण रूप से नहीं छोड़ पाएंगे, त्याग कर पाएंगे। इसके लिए ये विधि बताई कि कैसे अनुसरण करते हुए वो सही विधि से श्रवण होना चाहिए हमारा। इसमें पीछे
तो जैसे बताया जाता है कि अवैष्णव के द्वारा सुना गया गीत या कोई भी चीज़ जो विष के समान है तो एग्जाम्पल दिया जाता है सांप और दूध का।
हाँ हाँ।
तो फिर यहाँ पे हम अगर चेला संप्रदाय की तरफ़ सुनेंगे तो कुछ हद तक का लाभ होगा। तो उसको कैसे समझें?
तो ये अवैष्णव से बात यहाँ पर नहीं हो रही है, है ना। यहाँ पर तो ठीक है कोई भक्त से ही जो है सुन रहा है, लेकिन उससे वो भ्रमित भी हो जाएगा ना शास्त्रों में। इसलिए यहाँ चैतन्य चैतन्य में बताया कि बहु शास्त्रे बहु वाक्य चित्ते भ्रम है, साध्य साधन श्रेष्ठ ना है निश्चय। कि आप अगर अनुगत्य होकर के जो है उसको अच्छे से श्रवण नहीं कर रहे हैं तो फिर क्या होगा, अपने मन से अगर श्रवण कर रहे हैं, मुझे ये अच्छा लग रहा है, मुझे ये अच्छा लग रहा है, चलो मैं इनसे सुन लेता हूँ, इनसे, तो हो सकता है वो आप वैष्णवों से ही उसको सुने, लेकिन अपने आप आप उसका निर्णय कैसे ले पाएंगे कि मुझे इसमें से क्या ग्रहण करना है। फिर वो आप अपने अनुसार ही चुनेंगे। जैसे हर व्यक्ति जो है वर्तमान अवस्था में तो हम क्या होता है, रजोगुण तमोगुण में होते हैं, तो हमें कुछ लगेगा हाँ ठीक है ये अच्छा है ये अच्छा है, तो उससे वास्तविक रूप से लाभ नहीं हो पाएगा। लेकिन जब एक गुरु की कोई शरण लेता है उनके, तो गुरु जानते हैं वास्तव में कि इसके लिए क्या आवश्यक है, इसका अधिकार क्या है। हमें तो रासलीला भी अच्छी लगेगी तो हम तो रासलीला सुन लेंगे, लेकिन उससे अधिकार अगर नहीं है तो पतन हो जाएगा हमारा, है ना। तो गुरु अनुगत्य में वो अधिकार गुरु देखते हैं कि इसके लिए क्या आवश्यक है। इसलिए भक्तिविनोद ठाकुर बताते हैं अधिकार न लभिया सिद्ध देह भावे। और आगे जो है बताते हैं क्या है, विपर्य बुद्धि जन्मे शक्ति अभावे। तो उससे क्या होगा, दूसरी बुद्धि फिर उत्पन्न होगी, वो करके भी आपके अंदर दूसरी बुद्धि आ जाएगी, आप प्रगति नहीं करेंगे, उससे प्रगति नहीं होगी, मन से करने से प्रगति नहीं होती है। जैसे एक बार jagannatha das बाबा जी के पास जाते हैं तीन व्यक्ति और बोलते हैं कि हम हरि नाम जप करना चाहते हैं। jagannatha das बाबा जी उनको बोलते हैं कि आप जप मत करो, तुम जो है बैंगन उगाओ यहाँ पे। तो भक्तिविनोद ठाकुर के पास चले जाते हैं वो शिकायत करने के लिए कि देखिए वो तो जप कर रहे हैं स्वयं और हम उनको बोल रहे हैं कि हमें भी जप करना है, तो बोले हमें बैंगन उगाओ। <laughs> तो भक्तिविनोद ठाकुर बोलते हैं कि आप उनकी जो है बात मान लो, अगर बात नहीं मानोगे तो आप नरक चले जाओगे तुम। तो हुआ ऐसे, एक ने बात नहीं मानी, तो बाद में कुछ समय के बाद जो है बेस्या के पास जाने लगा वो, है? महान जो है jagannatha das बाबू जी, उनका आपने बात नहीं मानी। यहाँ पर तो आदेश ही दे दिया ना कि तुम मत करो, ठीक है, सामान्य निर्देश होता है तो वो अलग बात होती, फिर आप अपना मन से कर सकते थे। लेकिन जब निर्देश ही दे दिया उसमें भी, तो वो तो फिर पूरा विपरीत ही इसलिए प्रभाव होता, अधिकार नहीं है। तो इसलिए गुरु वो देखते हैं, गुरु की जब अनुगत होकर के हम करते हैं तो गुरु शिष्य में देखते हैं कि इसके लिए क्या आवश्यक है, तो उससे फिर प्रगति होगी, हम आगे जो है स्मरण की तरफ बढ़ पाएंगे। वो अपने स्वयं के प्रयास से नहीं होगा, जबरदस्ती जो है वो नहीं हो सकता। ठीक है, ओके। श्रीमद् भागवतम की जय, श्रील प्रभुपाद की जय।